आज मैं लाई हूँ चार स्वीट्स की रैस्पी जो की बिल्कुल आसान है बनाने में दो में तो आपको गैस भी नहीं जलानी होगी और घर में मौझू समान से बनेंगी ज्यादा ताम जाम नहीं है और रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है इनका तो ये मैं बना रही हूँ पेड़े पेड़े बनाने के लिए देखे आपने क्या लेना है सबसे पहले एक छोटा मिक्सी का जार लेना इसमें डाल लेना आदा कप शूगर हाफ कपी डालना डेसिकेटिड कोकोनेट नारियल का बुराता एक से दो हरी लाइची या हरी लाइची का थोड़ा सा पौडर डाल लेना ड्राइफ रूट लेने थोड़े से जादा ने लिए पांच काजू और पांच बदाम लिए बस इनको डाल करना बिल्कुल फाइन प पीस लेना है पीस कर इसको एक बॉल में निकाल लेना अब लेना है आधा कप चने रोस्टिट चने जो आते ने यह देखिए मैंने लिए यह लेने बिना चिलके वाले अगर चिलके वाले आपके पास तो उसका चिलका हटा कर फिर इसको बिल्कुल फाइन पीस लेना अब इ मैंने लिया है milk powder वैसे यह optional है अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो skip कर सकते हो क्योंकि हमने इसमें काजू और बदाम भी डाले हुए हैं दोनों में से एक चीज भी डाल सकते हैं या काजू बदाम डाल लेना या इसको डाल लेना तो अब लिया है यह मैंने देशीगी यह मैंने half cup लिया है पर यह इतना नहीं लगेगा थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालना है और इसको mix करते जाना है तो यह देखे मैंसे mix करती जा रही हूं तो देशीगी जो है one third cup के करीब लगा है तो अब यह सारी तो ऐसे बना सकते हूं गोल गोल लड्डू की तरह बना सकते हूं या फिर यह देखे मेरे पास है पेड़े बनाने का साचा इसमें डाल कर मैं बना रही हूं देखने में इससे और अच्छा लगेगा तो यह देखे मैंने सारे पेड़े बना लिए उपर से इसको गारनिश क के लिए एक फ़ते के लिए हम दूसरे तरीके की स्वीट बना लेते हैं यह देखे मैंने आपनीर मैंने रेडी मेंट लिया है चाहे तो आप घर से निकाल कर भी ले सकते हो अब इसको मैं ग्रेट कर रही हूं तो यह मैंने लिया है एक मेजरिंग वाला कप ग्राम में देखा जाए ना तो डेड़ सो से पोने दो सो ग्राम है यह अब एक मिक्सी का जार लेकर इसमें शूगर डालेंगे हाफ कप तो शूगर आप फोड़ी कम जादा अपने स्वाद के उन्सार कर सकते हो एक हरी लैची डाल रही हूं अगर हरी लैची का पाउडर है तो वो डाल लेना और इसमें जो पनीर हमने ग्रेट किये उसको डाल देंगे अब इनको पीसना है तो इसमें दू दिया पानी कुछ भी नहीं डालना है ऐसे ही बिल्कुल फाइन पीसना है और ऐसा पीसना है कि जो शूगर है उसका कोई दान देखिए मैंने इनको पीस लिया बिल्कुल ऐसा ही आपने इसको पीस ना है कडाई में एक चमश मैंने डाला है तेसी घी इसमें जो पनीर पीस है इसको डाल देंगे तो इसमें शुगर भी है तीन चम्मज तक मैं डाल दूँगी इसको डाल कर भी दो मुनट पकाया है अब इसमें जाएगा मिल्क पाउडर दो चम्मज डाल रही हूँ इसको डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा वैसे अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो इसकिप कर देना बस फिर आपने एक ख्याल रखना है कि इसको आपने थोड़ी जादा देर पकाना है जब तक कि यह थोड़ा सा डो सूख गया है तो ऐसा जब हो जाए और कडाई चोड़ने लग जाए तो गैस बंद करके इसको निकालना है अब यह डो ठंडा हो गया है चाहे तो आप इसे लड़ू बना सकते हूं मेरी तरह बर्फी बना सकते हूं तो मैंने इसे थोड़ा सा स्मूध भी कर लिया हाथ से त तो अब यह 15 मिनट में सैट हो गई है इसके उपर में चांदी का वर्क लगा रही हूं तो वर्क भी जरूरी नहीं लगाना आप ड्राइफ रूट लगा सकते हूं और इसको अब कट कर लेंगे तो यह देखिया आप कितनी अच्छी बर्फी बनी है खाने में भी बहुत टे सेविया लिए जो पतली वाली होती न यह बॉम्बीनों की है इसको बिल्कुल बारीक सा तोड़ लेना हाथ से और लेनी है यह एक कप तो ग्राम में देखा जाए तो 100 ग्राम है यह तो अब लेना है एक पैन इसमें मैंने डाला एक चमच देशी घी और इसमें डाल लेंगे बॉम्बीनों की है सेविया इसको अच्छी तरह से बस रोस्ट करना है यह रोस्ट हो जाती है फटा फट से हो गई है तो इसको निकाल लेते हैं और अब इसी पैन में डाल लेंगे आदा कप डैसीकेटिड कोकोनेट इसको भी रोस्ट करेंगे तो इसको रोस्ट करने में आ अगर आपके पास full cream आने के बाद मैं इसमें दो चमच fresh cream यानि की लिए डाल रही हुआ जो डूद्ली या वो टोण थोड़ी कम जादा कर सकते हों थोड़ी देर बस इसको पका लेंगे तो देखें आप यह थोड़ा से रिडियूस हो गया दूद करीब 30% तक रिडियूस हो गया है इससे जादा रिडियूस नहीं करना है अब इसमें मैं एक चीज ऐसी मिलारी है जिससे टेस्ट और भी जादा बड़ेगा मिठाईगा तो यह है दो टेबल स्पून मिल्क पॉर्डर इसको डाल कर मिक्स कर लेना चीज तरह से और मिला देना सेविया जो हमने भून कर रखी है ना सेविया और डेसिकेटिड कोकुनट जो है ना सारा डाल देना सेविया डालने के बाद गैस को बिल्कुल लो करके से पकाना नहीं तो जो यह सेविया होती है ना दूद को फटा फटा एब्जॉब कर लेती हैं तो लो फ्लेम में पकाएंगे तो थोड़ी देर लगेगी 2-3 मिनट लगेंगे तो सेविया भी अच्छी तरह से गल पैन को इसने चोड़ दिया है तो गैस बंद कर देते हैं और इसको निकाल लेंगे ठंडा होने पर इसको आप कोई भी शेप दे सकते हो आप चाहो तो इसे बर्फी की तरह जमा भी सकते हो लड़ू भी बना सकते हो पर यह मैंने लिया है कुकी कटर इस मैं बना रही हूं आ खाने में भी बहुत तेस्टी बनती है अब बनाएंगे कोकोनेट स्वीट इसके लिए आपने लेना है डैसी केटिड कोकोनेट या फिर फ्रेश नारियल को भी ले सकते हो ग्रेट करके वन एंड हाफ कप मैंने लिया है इसमें मैं डाल रही हूं वन थर्ड कप पॉडर शुग वर div evolve भी डाल सकते हो अब इसको में असारी चीजों को और इसका सथ यार करने मिलक जाएगा तो wilk room temperature का ले लρείना तो एक साथ जादा नहीं डालना क्योंकि इसमें मिलक जो है बहुत थोड़ा थोड़ा कर坂 के डालना थोडा सई यूज होता है मिल्क जादा इसमें मिल जाए न, गीला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा सूखा नारियल का बुरादा मिला लेना अब ये तियार हो गया है डो तो इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि मैं दो कलर की स्वीट बना रही हूँ अगर आप एक ही कलर की बनाना चाहते हो तो ऐसे ही बना सकते हो एक पार्ट में मैं मिला रही हूँ पिंक कलर खानेवाला फूर कलर जो तया न, वो डाला है आप कोई भी और कलर इसमें डाल सकते हो मिक्स कर लिया है अब यह मैंने एक बॉक्स लिया है इसमें फॉइल लगा लिया है इस पर थोड़ा सा देशी घी लगा लेंगे अगर आपके पास बर्फी वाली ट्रे है तो आप उसका यूज कर सकते हों इसमें पहले मैं डाल रही हूं वाइट वाला पाट स्पैचल ला से थोड़ा थोड़ा दबा लेंगे और इसके उपर अब पिंक वाला पाट डाल कर थोड़ा सा इसको दबा लेंगे तो इसको अब जमने के लिए छोड़ना है चाहे तो सलेप पर ऐसी चोड़ दे चाहे फ्रिज में रख दे 15 मुनाट के लिए अब 15 मिनट में ये जम गई है तो इसके पीस कट कर लेंगे शेप आप इसकी कोई भी दे सकते हो इसके ओपर अब मैं गानिश कर रही हूँ लगा रही हूँ चान्दिका वर्क चाये तो आप कोई ड्राइफ रूट भी लगा सकते हो ये इंस्टेंट सी कोकोनेट बर्फी बनकर त्यार हो गई है उमीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जुरूर कर देना चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ खुश रहें स्वस्त रहें थैंक्स फूर वाटिंग